प्रटिहार का हसन गंच प्रकंट अब हाई टिक हो गया है 26 साल बाद इस प्रकंट को अपना भवन मिल गया है बिहार के डिप्टिसियम तारकिशो पुसाद और ग्रामीन विकास मंत्री श्रवन कुमार ने ब्लॉक और अंचल ऑफिस के साथ साथ आवासिय भवन का अनावरन किया है गोरतलब है कि 30 सितंबर 1994 को हसन गंच को ब्लॉक का दरजा मिला था तब से ये ब्लॉक सामुदाइक भवन में चल रहा था लेकिन अब पूर्ण रूप से ब्लॉक बनने पर लोगों में जबरदस्त उत्सा है प्रखंड काउद घाटन हुआ है लोकारपन हुआ है और यह प्रखंड माननिय पुप मुखमंत्री सिरी तारकिसोर परसाद जी के बिधान सभार निर्वाजन छित्र के अंतरगत पड़ता है इस बिल्लिंग पर 18 कडो से अधिकरासी खर्च की गई है बिल्लिंग बहुत अच्छा बना है इसमें फरलीचर भी लगाये गये है पूरी सुधा से लैस किया गया है और हमारे क्रमचारी अब ठीक से यहां पर काम करेगे उनको हर प्रकार की सुधा भी है और जो इस इलाके की जद्ता है जो बर्खंड और अंचल से जुड़े हुए जो भी काम होंगे उसको बहुत ही आसानी से बहुत सहज तरीके से उसका निस्पादन भी किया जाएगा और इस तरह का बिल्लिंग राज में 178 बन रहे है ये 77 भवन जो प्रकंड अंचल कार जाले के भवन है वो बन रहे हैं 78 और 101 भवन बन रहे हैं सुचना प्रद्विक भवन बन रहे है दोनों का मकसा देखी है पंचायत अस्तर होना है और इसके लिए मानिय मुक्वंदर जी के नेतरित में और हमारी ग्रामिन विकास मंत्री समानिय स्री सरवन कुमार जी ग्रामिन विकास को विशेश तोर पर देखते हैं और हमारे साथ आज जेस उद्गाटन समारों में मौझूद भी है और इसके लिए पंचायत अस्तर पर पंचायत सरकार भवन के अस्थापना प्रतेख पंचायत में की जा रही है और इस प्रकार के सभी सुविधाओं से सुसजित परखंड कारेले सा आवासिय परसर कावी निर्मान कार्ज मानिय स्री सर्वन कुमार्टी अपने विभागी अस्तर पर सभी परखंडों में करवा रहे हैं और उस कड़ी में कठियार विधान सवाज छेतर और कठियार जिला का यह हसन नंज परखंड शोभाग साली है कि बहुत छोटा परखंड होने के बावजोद भी हमारे गराविन विकास मंत्री ने इस परखंड मुख्याले में इस तरह के भवन निर्मान का इन्हों ने आदेज दिया और जिसके कारण आज यह भवन का निर्मान हुआ और इसका उद्गाटन हो रहा है मैं स्री सर्वन कुमार जी को विशेश रूप से बदाई देते हैं कई तक्निकी बाधाई आए और उन बाधाउं को दूर करते वे इस परखंड भवन का निर्मान हुआ है जहां ग्रामिन जो हमारी बेवस्त